Hello Friends, नर्मदे हर मारेवा ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हम जो भी नया वीडियो बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है सोन नदी। ठीक है, तो सोन नदी में हम देखते हैं सबसे पहले मैप पे उसका पूरा प्रवाह क्षेत्र हमें मैप पे देखना है, तो हम उसका उद्गम देखते हैं। ठीक है, सोन नदी का उद्गम होता है मैकल पर्वत श्रृंखला। मैकल, देखें मैकल कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग में स्थित है। ठीक है ना, मैकल पर्वत श्रृंखला में स्थित अमरकंटक से इसका उद्गम होता है। ठीक है, किस जिले में होता है? अनूपपुर जिले में होता है। अब चूंकि हम पहले पढ़ चुके हैं कि अमरकंटक से नर्मदा का उद्गम होता है, अब हम पढ़ रहे हैं किसका उद्गम हो रहा है? सोन। और किसका उद्गम होता है? तो जोहिला। ठीक है ना, तो तीन नदियों का उद्गम होता है। कहाँ से? अमरकंटक से। कौन कौन सी ये नदियाँ हैं? तो नर्मदा, सोन और जोहिला। ठीक है, अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ जोहिला ट्रिब्यूटरी हो जाती है किसकी? सोन की। ये सोन में मिल जाती है। ठीक है ना, अनूपपुर ज़िले में सोन नदी बहते हुए इंटर करती है शहडोल में। ठीक है ना, ये देखें ये बह रही है, शहडोल में इंटर करती है। शहडोल ज़िले में सोन नदी पर स्थित है पनपठा अभ्यारण्य। ठीक है, आपको याद रखना है पनपठा अभ्यारण्य कहाँ पर है? शहडोल में। किस नदी पर? तो सोन नदी पर। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे कि शहडोल के देवलोन में, ठीक है ना, शहडोल के देवलोन में एक बांध बनाया गया है जिसका नाम है बाणसागर बांध। ठीक है, कौन सा बांध है? बाणसागर बांध। ये बांध बाणसागर परियोजना के अंतर्गत बनाया गया है। अब मैं आपको बता दूं कि बाणसागर जो परियोजना है वो तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है। किस किस राज्य की संयुक्त परियोजना है? तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना है, जिसका अनुपात दो अनुपात एक अनुपात एक है। ठीक है ना, इसमें मध्य प्रदेश का अनुपात क्या है? दो। ठीक है, तो आपको याद रखना है। अच्छा, बाणसागर परियोजना का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वो रीवा में है। इसलिए दोस्तों ये क्वेश्चन भी कई बार कंफ्यूज कर रहा है लोगों को कि बाणसागर परियोजना किस ज़िले में है। तो कुछ बुक्स में भी ऐसा लिख दिया गया है कि ये रीवा ज़िले में है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ पर है ये। शहडोल ज़िले में है, देवलोन में है बाणसागर बांध। बड़ा खूबसूरत बांध बनाया गया है। ठीक है, और ये मुख्य रूप से एक सिंचाई परियोजना है। ठीक है, जिससे इन जिलों में सिंचाई होती है। ठीक है, इसके बाद नदी सीधी में आती है। सीधी में चुरहट से, ठीक है ना, चुरहट बड़ी फेमस जगह है चुरहट। यहाँ से बहते हुए ये सिंगरौली में एंटर करती है और सिंगरौली से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। उत्तर प्रदेश के एकमात्र ज़िले से बहती है ये, कौन सा ज़िला है? सोनभद्र ज़िला। और वहाँ से झारखंड और बिहार की सीमा बनाते हुए बिहार में एंटर कर जाती है। और बिहार में पटना के निकट ये किस में मिल जाती है? गंगा में मिल जाती है। ठीक है ना, तो आप देख रहे हैं पटना के निकट किस में मिल रही है? पटना के निकट गंगा में मिल रही है, ठीक है ना। तो सोन गंगा की क्या है, एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है ना। आपको याद रखना होगा कि सीधे गंगा में मिलने वाली नदी कौन सी है, सोन नदी है। अब सोन के अलावा मध्य प्रदेश की और ऐसी कौन सी नदी है जो सीधे गंगा में मिलती है, तो कौन सी है, सतना जिले से बहती है। सतना किस नदी पर स्थित है, ठीक है, टोंस, ठीक है, कौन सी नदी है, टोंस नदी है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे कि सोन की एक और ट्रिब्यूटरी है रिहंद, ये छत्तीसगढ़ से आती है। रिहंद नदी बहते हुए सोन में मिलती है। रिहंद नदी पे स्थित है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील, ठीक है ना। एक रिजर्वायर बनाया गया है, ठीक है ना, और इस रिजर्वायर से जो निर्मित झील है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील, ठीक है ना। इसी झील से सिंगरौली स्थित एनटीपीसी, एनटीपीसी के संयंत्र को जल प्राप्त होता है, तो आपको ये भी याद रखना है। अब दोस्तों इसके बाद हम आगे देखते हैं सोन नदी के बारे में। ये तो मैंने आपको मैप में बता दिया। ये देखिए सोन नदी पे सोन घड़ियाल अभ्यारण्य भी है, ठीक है ना। कहाँ पर है, तो सीधी और शहडोल की बॉर्डर पर सोन घड़ियाल अभ्यारण्य है, घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है। इसके अलावा ये जो डायग्राम एक इमेज डली हुई है ये आपके बाणसागर बांध की है, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन हम इसमें सोन नदी के बारे में। सोन नदी का उद्गम मैं आपको बता चुका हूँ। सोन नदी को पुराणों में नद माना गया है, ठीक है ना। जैसे कि मैंने आपको नर्मदा नदी में बताया था, नर्मदा पुराण में बताया गया है कि नर्मदा जी और सोन का विवाह होने वाला था, तो सोन को क्या माना गया है, नद माना गया है, ठीक है ना। सोन की लंबाई कितनी है, 780 किलोमीटर। दोस्तों आप सर्च करेंगे गूगल पे तो 786 आता है विकिपीडिया वगैरह पे, बट कोई बात नहीं, आप 780 मानिएगा, ठीक है। चलिए उपनाम क्या है, हिरण्यवाह और सोनभद्र, ठीक है ना। इसके उपनाम है हिरण्यवाह और सोनभद्र। भूगोलविद टॉलमी, जिन्होंने नर्मदा नदी को नामा दोष कहा था, उन्होंने सोन को सोआ कहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, टॉलमी ने सोन को क्या कहा है, टॉलमी ने सोआ कहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। सहायक नदियों की बात करें, मैंने आपको मैप पे भी बताया था, एक बार फिर देख लें, जोहिला, रिहंद और कुन्हड़, ठीक है। अब परियोजना के बारे में मैं, मैं आपको बता चुका हूँ। परियोजना कौन सी है, बाणसागर परियोजना है, जिसके तहत देव, देवलोन में क्या बनाया गया है, बांध बनाया गया है, बाणसागर बांध है। किनके बीच में ये संयुक्त परियोजना है, मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार। दोस्तों यह मध्य प्रदेश की एकमात्र ऐसी परियोजना है जिसमें बिहार भी कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। अनुपात लिखा हुआ है। सोन नदी में दुर्लभ प्रजाति के कछुए पाए जाते हैं और सोन घड़ियाल संरक्षण परियोजना यहाँ पर संचालित है। तो दोस्तों ये थी सोन नदी। दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके और दोस्तों तक ये वीडियो पहुंच सके, और वीडियो को पूरा देखें और लाइक करें। Thank you so much.